Welcome to exam तक। आज है 29 मार्च और 29 March 2021 से बनने वाले सभी मोस्ट इंपोर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में करने वाले हैं। साथ में मैं आपको हर एक क्वेश्चन के साथ में डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी बताऊंगा, जिससे आपको करंट के साथ साथ स्टैटिक जीके इंप्रूव हो जाएगा। एंड लास्ट में आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो पूरा वीडियो ध्यान से जरूर से देखिएगा। इसकी क्विज एंड पीडीएफ आपको Telegram पर मिल जाएगी, सो मेक श्योर ज्वाइन जरूर से कर लेना। अब स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन कौन सा है? हाल ही में किस देश की मेजबानी में होने वाला वर्चुअल क्लाइमेट समिट के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत 40 देशों के प्रमुख नेताओं को आमंत्रित किया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं आपको बता दूं ये होने वाला है वर्चुअल क्लाइमेट समिट और इसको होस्ट करने वाला है अमेरिका। आपको याद रखना है, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर होगा और कब होगा तो 22 से 23 अप्रैल को होगा। अब ये 22 अप्रैल की डेट आपको इंपॉर्टेंट याद रखना, क्योंकि विश्व पृथ्वी दिवस जो है ना ये 22 अप्रैल को ही मनाते हैं। और क्लाइमेट चेंज को लेकर जो है कार्बन अगर बात करें एमिशन को कम करने के लिए ये जो है 40 प्रमुख देशों के जो है राष्ट्राध्यक्ष इसमें शामिल होने वाले हैं, जिसमें भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को भी न्योता मिला है। इनके अलावा चीन के राष्ट्रपति, रूस के राष्ट्रपति, लगभग लगभग सभी बड़े देशों के राष्ट्रपति एंड प्राइम मिनिस्टर को जो है इस समिट में हिस्सा लेने का मौका मिलेगा। एंड ये जो है समिट को होस्ट करेगा यूएसए। यूएसए के प्रेजेंट टाइम में राष्ट्रपति कौन है? फोर्टी सिक्स्थ प्रेसिडेंट है जो बिडेन। एंड इसमें पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट में जो भी बातें हुई थी उनको जो है प्रैक्टिकली अपने देश में इंप्लीमेंट करना, यही इसका जो है उद्देश्य रहेगा। एक बात और याद रखनी है, कोप 60 इस साल कहां पर होगा? कोप 60 जो है ना ये होगा ग्लासगो में, स्कॉटलैंड में। तो ग्लासगो स्कॉटलैंड आपको याद रखना, कोप 60 वहां पर होने वाला है इस साल के एंड में, आपको इंपॉर्टेंट याद रखना इस सम्मेलन के बारे में। उससे पहले ये होगा अमेरिका में वर्चुअल रूप से। नेक्स्ट है सेकंड क्वेश्चन, हाल ही में योगी आदित्यनाथ ने कहां पर शहीद अशफाक उल्ला खान चिड़ियाघर का उद्घाटन किया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश के सीएम हैं एंड गोरखपुर से जो है ये सांसद भी रह चुके हैं, अभी तो सीएम है फिलहाल, ठीक है ना। तो गोरखपुर में इन्होंने जो है एक चिड़ियाघर का उद्घाटन किया है जिसका नाम है शहीद अशफाक उल्ला चिड़ियाघर। अब अशफाक उल्ला का नाम है, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट याद रखना, ये जो है फ्रीडम फाइटर थे इंडिया के। एंड काकोरी कांड आपने हिस्ट्री में जरूर से पढ़ा होगा, काकोरी कांड शायद 1925 में हुआ था, 1925 या 24 में। तो वहां पर काकोरी कांड में इनको जो है इनका हाथ था एंड 1927 में इसको फांसी भी दे दी गई थी इनको, अशफाक उल्ला खान को। आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। तो इनके नाम पर ये जो है चिड़ियाघर का नाम रखा गया है। हाल ही में यहाँ पर उद्घाटन किया है, गोरखपुर में किया है। अब गोरखपुर आपको याद रखना है किस नदी के किनारे, तो राप्ती नदी के किनारे गोरखपुर है। राप्ती नदी आपको याद रखना है, क्वेश्चन सीधा बन सकता है कि गोरखपुर किस नदी के किनारे, राप्ती नदी के किनारे। एक है ताप्ती नदी या फिर कह सकते हैं तापी नदी। तो ये जो है तापी नदी के किनारे स्थित है सूरत गुजरात का, एंड राप्ती नदी के किनारे स्थित है गोरखपुर। दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। अयोध्या जो है ये किस नदी के किनारे? सरयू नदी के किनारे। एंड लखनऊ किस नदी के किनारे? तो उत्तर प्रदेश की राजधानी है गोमती नदी के किनारे स्थित है। इंपॉर्टेंट याद रखना। उत्तर प्रदेश की प्रेजेंट टाइम में राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल जो है उत्तर प्रदेश की प्रेजेंट टाइम में राज्यपाल है। 80 है लोकसभा की सीटें यहाँ पर, इसके अलावा 31 है राज्यसभा की सीटें और 403 जो है ये यहाँ की असेंबली में सीटें हैं। सभी सीटें जो है ना ये मैक्सिमम है इंडिया में, इसीलिए यहाँ से पूछे जाते हैं क्वेश्चन। नेक्स्ट है तीसरा क्वेश्चन, और ये भी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है। हाल ही में घोषित हाल ही में घोषित छियासठवां फिल्म फेयर पुरस्कार 2021 में किसे बेस्ट एक्ट्रेस चुना गया है? ये एक बात आपको याद रखना, एक तो है छियासठवां फिल्म फेयर, एक अभी दिया था, एक और जो है ना अभी दिया था नेशनल फिल्म अवार्ड, उसमें जो है छिछोरे को मिली थी बेस्ट फिल्म एंड उसमें जो है कंगना रनौत बेस्ट एक्ट्रेस बनी थी। अच्छा, एक दादा साहेब फाल्के अवार्ड भी हुए थे, उसमें जो है दीपिका पादुकोण बेस्ट एक्ट्रेस थी, अक्षय कुमार जो है वो बेस्ट एक्टर थे। लेकिन ये अभी फिल्म फेयर घोषित हुए छियासठवें फिल्म फेयर 2021 और इसमें तापसी पन्नू को जो है थप्पड़ फिल्म के लिए बेस्ट एक्ट्रेस चुना गया है। अभी मैं चार पांच आपको नाम बताऊंगा, यही इंपॉर्टेंट याद रखना है। फिल्म फेयर छियासठवें में थप्पड़ फिल्म बेस्ट फिल्म घोषित की गई है। इसके अलावा ओम राउत जो है ये चुने गए बेस्ट डायरेक्टर एंड इनको जो है कौन सी फिल्म थी, तो तानाजी फिल्म के लिए इनको जो है बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड दिया गया है। बेस्ट एक्टर कौन बने हैं, तो ये बने इरफान खान, इनका निधन हो गया है तो इनको भी मिला है इरफान खान अंग्रेजी मीडियम के लिए। इनके अलावा अमिताभ बच्चन को मिला है बेस्ट एक्टर क्रिटिक्स के रोल के लिए, तो अमिताभ बच्चन को याद रखना बेस्ट एक्टर क्रिटिक्स के लिए गुलाबो सीताबो फिल्म के लिए। एंड इनके अलावा best actor in a leading role female, तो तापसी पन्नू थप्पड़ के लिए। बस यही पांच छह नाम है इंपॉर्टेंट याद रखना। बाकी पूरी लिस्ट आप एग्जाम तक हिंदी डॉट कॉम की वेबसाइट पर देख सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये जो है फिल्म फेयर अवार्ड इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा दादा भाई फाल्के मैंने आपको बता दिया है, कंगना रनौत को मिला था एंड सुशांत सिंह राजपूत को best actor and best actress. इनके अलावा अगर बात की जाए ये जो है ये मिले थे दीपिका पादुकोण को। बाकी ये आप लोग देख सकते हैं न्यूज 18 का Filmfare award 2021 Thappad Tanhaji the unsung warrior Gulabo Sitabo among big winner. यहाँ पर ये जो है तापसी पन्नू को मिला बेस्ट एक्ट्रेस, ये अमिताभ बच्चन का रोल है, ठीक है ना, देख सकते हैं। नेक्स्ट है चौथा क्वेश्चन, हाल ही में कांगो गणराज्य, कांगो बाय द वे मैं आपको बता दूं अफ्रीका कॉन्टिनेंट में इसका देश है और यहाँ के फिर से राष्ट्रपति कौन बन चुके हैं, ये बन चुके हैं सस्सो नगेसो। सस्सो नगेसो जो है ये राष्ट्रपति बन चुके हैं, लगभग 36 सालों से यही राष्ट्रपति है वहां पर, मतलब बहुत ही लंबा शासनकाल है इनका, बहुत ही लंबे टाइम से ये राष्ट्रपति हैं और लगभग सबसे लंबे समय तक ये जो है किसी भी देश के राष्ट्रपति रहने वाले भी यही है। तो इंपॉर्टेंट याद रखना, सस्सो नगेसो जो है कांगो गणराज्य के राष्ट्रपति है, फिर से बने। अच्छा, विवेल रावकमन ये जो है सेशल्स के राष्ट्रपति बने। संतोखी प्रसाद ये सूरीनाम के हैं एंड जोको विडोडो किसके? इंडोनेशिया के। चारों देशों के राष्ट्रपति आपको याद रखना है। कांगो गणराज्य की अगर बात करें, कैपिटल क्या है यहाँ की? तो राज्य विला जो है कैपिटल है एंड सीए अफ्रीकन फ्रैंक जो है ये यहाँ की करेंसी है। मैंने आपको बताया था कि अधिकतर यूरोपियन कंट्रीज की मुद्रा यूरो होती है एंड अधिकतर अफ्रीकन कंट्रीज की मुद्रा जो है ये सेंट्रल अफ्रीकन सीएफए फ्रैंक होती है। नेक्स्ट अगर बात करें पांचवें क्वेश्चन की, हाल में एंड फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक एंड शेयर नहीं किया तो शेयर जरूर से कर देना सभी दोस्तों के साथ एंड कुछ भी सजेशन हो तो सजेशन कमेंट बॉक्स में जरूर से लिख लीजिएगा। हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा एक मई से स्वास्थ्य बीमा कवरेज योजना शुरू की जा रही है? तो ये जो है हेल्थ बीमा जो है ये कहां पर शुरू होगा? राजस्थान में शुरू होगा। अभी जो है इसके लिए रजिस्ट्रेशन जो है स्टार्ट हो जाएंगे अप्रैल में एंड एक मई से ये स्वास्थ्य बीमा कवरेज स्टार्ट होगा। बाय the way एक मई जो है ना ये डेट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको पता है एक मई को कौन सा डे मनाया जाता है? तो विश्व श्रमिक दिवस मनाया जाता है। विश्व श्रमिक दिवस जो है ये एक मई को मनाया जाता है। अब राजस्थान की बात है, काफी दिनों बाद हमारो राजस्थान का नाम आया है। राजधानी है जयपुर, हाईकोर्ट यहाँ का जोधपुर है, अशोक जी सीएम है एंड राजस्थान के प्रेजेंट टाइम में राज्यपाल कौन है? तो कलराज मिश्र प्रेजेंट टाइम में राजस्थान के राज्यपाल है। पाकिस्तान के साथ सबसे ज्यादा बॉर्डर बना था एक हजार इकहत्तर किलोमीटर, इंपॉर्टेंट याद रखना सभी पॉइंट्स। एंड यहाँ के अगर बात करें इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क कौन से, तो Ranthambore national park, Keoladeo Ghana national park, Sariska national park, ये इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है। ये आप लोग देख सकते हैं हिंदुस्तान टाइम्स का आर्टिकल है, Rajasthan government to roll out health insurance coverage scheme on May first. ये आप लोग देख सकते हैं हिंदुस्तान टाइम्स का आर्टिकल। नेक्स्ट अगर बात करें छठे क्वेश्चन की, हाल ही में भारत ने 25 मीटर पिस्टल प्रतियोगिता में आईएसएसएफ विश्व कप में, ये मैंने आपको बताया था कुछ दिन पहले, ये जो वर्ल्ड कप कहां पर चल रहा है तो भारत में चल रहा है इस बार, और कहां पर चल रहा है भारत में भी न्यू दिल्ली में। विश्व कप में स्वर्ण पदक जीता है 25 मीटर पिस्टल में, और इसमें जो है भारत ने किस देश को हराया तो भारत ने हराया हराया पोलैंड को, तो पोलैंड को हराया, इंपॉर्टेंट याद रखना है। इसमें भारत की तरफ से तीन खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया, राही सरनोबत, चिंकी यादव और अनु भाकर। इन तीनों के बदौलत ही जो है भारत ने पोलैंड को हराकर स्वर्ण पदक जीता है 25 मीटर पिस्टल प्रतियोगिता में। और ये क्वेश्चन भी बन सकते हैं, आईएसएसएफ विश्व कप 2021 कहां पर हुआ तो नई दिल्ली में आयोजित हुआ। ये देख सकते हैं हिंदुस्तान टाइम्स का आर्टिकल है, ISSF shooting world cup India women claim team gold medal in trap. यहाँ पर देख सकते हैं ये है तीनों खिलाड़ी भारत के। नेक्स्ट अगर बात करें सातवें क्वेश्चन की, हाल ही में विश्व रंगमंच दिवस यानी कि वर्ल्ड थिएटर डे कब मनाया जाता है? वर्ल्ड थिएटर डे इंपॉर्टेंट है, 27 मार्च को मनाया जाता है हर वर्ष, ठीक है ना। वैसे मार्च महीने में बहुत सारे इंपॉर्टेंट डे आए हैं, इन सभी का मैं जो है अलग से पर्टिकुलर वीडियो लाने वाला हूं। देखते हैं कब तक वो वीडियो आ पाता है, क्योंकि मैं जो है बहुत ज्यादा इजी हूं, टाइम बहुत कम मिलता है, बट फिर भी मैं आपके लिए कोशिश जरूर से करूंगा। वर्ल्ड थिएटर डे जो है ये 1961 से स्टार्ट हुआ था। एंड किसने स्टार्ट किया था? इंटरनेशनल थिएटर इंस्टीट्यूट बना हुआ है फ्रांस में, तो इंटरनेशनल थिएटर इंस्टीट्यूट ने शुरू किया था 1961 से। यह हर साल मनाया जाता है। विश्व रंगमंच दिवस आपको याद रखना है। नेक्स्ट अगर बात करें आठवें एंड आज का लास्ट क्वेश्चन की, दो तीन दिन का ओल्ड क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट था इसलिए मैंने इंक्लूड कर लिया वापस। विश्व की पहली जहाज सुरंग का निर्माण किस देश ने किया? यानी कि शिप टनल, एक टनल बनाई जाएगी पानी में, उसमें जो है शिप जाएंगे बड़े बड़े, और ये टनल इस तरह की दुनिया की पहली होगी और ये अभी नॉर्वे में की जा रही है, आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। Norway by the way Scandinavian country है। चार देश जो है स्कैंडिनेवियन कंट्री, कौन से? फिनलैंड, स्वीडन, डेनमार्क और नॉर्वे। इन देशों को सीधा क्वेश्चन बन जाए, इनमें से स्कैंडिनेवियन कंट्री कौन सी है, तो ये चार देश हैं। ये जहाज सुरंग जो है ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। नॉर्वे की अगर बात करें, नॉर्वेयन क्रोन जो है ये यहाँ की करेंसी है एंड ओस्लो यहाँ की कैपिटल है। ओस्लो में शांति का नोबेल पुरस्कार दिया जाता है, नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में। और इस बार का शांति पुरस्कार डब्ल्यू एफ पी को मिला, यानी कि वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को। ये भी आपको इंपॉर्टेंट याद रखना, इटली रोम में इसका हेडक्वार्टर मिलेगा, तो ये आपको ओस्लो याद रखना। अब एक कल के सवाल का आंसर, कंचनजंगा नेशनल पार्क किस राज्य में? सिक्किम राज्य में स्थित है। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है कंचनजंगा नेशनल पार्क। अब है आज का क्वेश्चन, तो सुएज नहर, कल मैंने आपको बताया था सुएज नहर के बारे में, ये बहुत ज्यादा चर्चा में किस देश में है, कब बनाई गई थी, पूरी डिटेल जितनी भी पता हो कमेंट बॉक्स में जरूर से लिख लीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब तो जरूर से कर लेना है, साथ में जो है इस Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए एंड हमारे वेबसाइट को जरूर से चेकआउट करना, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट कंटेंट वहां पर आ रहा है, रेगुलर वहां पर जो है पोस्ट वगैरह अपडेट होती है। अभी आने वाले कुछ दिनों में कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोस आएंगे, बाकी Current Affairs तो चलता ही रहेगा, आप लोग सपोर्ट करते रहिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ सभी व्हाट्सएप, Telegram, Facebook पर वीडियो को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करने को बोल लीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।